क्या आप जानते हैं कि आपकी सच्ची सफलता और खुशी आपकी उम्र से नहीं, बलकि आपके द्वारा अपनाई गई कुछ खास आदतों और तरीकों से जुड़ी होती है। ये आदतें और तरीके न केवल आपके मानसिक और शारिरिक स्वास्थे को बहतर बनाते हैं, बलकि आपके जीवन के हर पहलू को सकारात्मक रूप से प्रभावित कर सकते हैं। चाहे आप 18 के हों या 55 के, ये सीक्रेट्स आपकी जिन्दगी को बदल सकते हैं। सोचिए, अगर आप हर दिन कुछ छोटे-छोटे बदलाव करें, तो आप कितनी बड़ी सफलता हासिल कर सकते हैं। इस वीडियो में हम ऐसी बहतरीन तकनीकों और आदतों की बात करेंगे जो आपकी लाइफस्टाइल को नया मोड़ दे सकती हैं। हम आपको दिखाएंगे कि कैसे छोटे-छोटे कदम, जैसे सुबह जल्दी उठना, ध्यान करना और स्वस्थ भोजन करना आपके जीवन को पूरी तरह से बदल सकते हैं। इसके अलावा हम आपको यह भी बताएंगे कि कैसे सामाजिक जुडाव और समर्थन आपके मानसिक स्वास्थे को मजबूत बना सकते हैं। नई उर्जा का संचार करती है। क्या आप जानते हैं कि दुनिया के सबसे सफल लोग सुबह के कुछ खास रिचूल्स फॉलो करते हैं। मेडिटेशन, एक्सरसाइज और एक स्वस्थ नाश्ता उनके दिन की शुरुवात का हिस्सा होते हैं। ये रिचूल्स ना केवल उन्हें शारीरिक रूप से फिट रखते हैं, बलकि मानसिक शानती भी प्रदान करते हैं। और एक मोटिवेशनल बुक का पाठ जो उन्हें प्रेरित करता है और उनके लक्षों की याद दिलाता है। यह आदतें उन्हें अपने दिन को प्रभावी ढंक से प्रबंधित करने में मदद करती हैं। आपको मानसिक और शारीरिक रूप से फिट रख सकता है। एक स्वस्थ जीवन शैली अपनाने के लिए सुभह की ये आदतें बेहद महत्वपूर्ण हैं। तो क्यों न आप भी इन रिचुवल्स को अपनाएं और अपने दिन की शुरुआत सही तरीके से करें। दूसरा राज सीखना कभी न बंद करें। चाहे आप 18 साल के हो या 55 के सीखने की प्रक्रिया जीवन भर चलती रहनी चाहिए। ये प्रक्रिया न केवल आपके ज्ञान को बढ़ाती है, बलकि आपको नए दृष्टिकोन और विचारों से भी परिचित कराती है। नई स्किल्स, किताबें या कुछ नया सीखने की चाह आपके दिमाग को तेज और शरीर को उर्जा से भरपूर रखती है। सीखने की यह आदत आपको मानसिक और शारीरिक रूप से स्वस्थ रखती है। हर दिन खुद को थोड़ा और बहतर बनाने के लिए समय निकालें। चाहे वह एक नई भाशा हो, एक नया व्यंजन हो या एक नया व्यायाम, हर नया अनुभव आपको एक बहतर इंसान बनाता है। सीखने की इस यात्रा में आप न केवल खुद को बहतर बनाते हैं, बलकि अपने आसपास के लोगों को भी प्रेरित करते हैं। इसलिए कभी भी सीखना बंद न करें। यह जीवन को और भी सम्रिध और संतोष जनक बनाता है। तीसरा, राज रिष्टों को महत्व दें। जिंदगी में खुश रहने के लिए रिष्टे बहुत जरूरी हैं। दोस्तों और परिवार के साथ समय बिताना आपको मानसिक और भावनात्मक रूप से मजबूत बनाता है। चौथा, राज प्रकृती से जुड़ना आपके मन और शरीर को नई उड़ जा देता है। चाहे वो एक छोटी सी वॉक हो या फिर हफते का एक दिन नेचर के बीच बिताना, इसका असर बहुत गहरा होता है। और आखिर में अपने पैशन को फॉलो करें। आपके अंदर छिपी हुई कोई खास हुनर या शौक, आपको जिन्दगी में नई उचाईयों तक पहुँचा सकता है। अपनी रूची को पहचाने और उसे अपनी दिन चर्या का हिस्सा बनाएं। तो चाहे आप 18 के हों या 55 के, ये कुछ छोटे मगर महत्वपूर्ण बदलाव आपकी जिन्दगी को पूरी तरह से बदल सकते हैं। इन सीक्रेट्स को अपनी लाइफ में लागू करें और महसूस करें एक नया जोश, नई एनरजी और नई खुशी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो, तो इसे लाइक और शेर करें और सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। ऐसे ही और इंट्रेस्टिंग टॉपिक्स के लिए। दोस्तों सुनिए, ओंकल्ट जॉन दिनेश लेकर आया है माई नक्षत्र वास्तु कोर्स। अपने नक्षत्र के रहस्य जानिये और वास्तु शास्त्र की शक्ति से अपनी जिंदगी में खुशहाली और काम्याबी लाइए। अभी अन्रोल कीजिए और अपने भविश्य को बदर दरूए। अपने वास्तु बद्रूए। कर दो